स्वागत्यों आगे बढ़ते हैं खबर चंद्वाडा से जहां पर बीजेपी के प्रदेश अधक्ष वीडी शर्मा ने चंद्वाडा में कई कारिक्रमों में हिस्ता लिया ज़रान उन्होंने समरस्ता भोच के तहट दलित महिला धक्ष के घर जाकर भोचन भी किया बंसल न्यूस से खास बातचीप में बीडी शर्मा ने कहा कि बीजेपी निकाय चुनाब में प्रचंद बहुमत से जीतेगी उन्होंने कहा कि अब कॉंग्रस विलुप्ट होने की कगार पर है बीडी शर्मा से बात की हमारे समवार दाता मत्यवेदी ने आदरनी भारती बहन भारती देशवाली उनके घर हमने अभी एक जहां भी प्रवासपर में जाता हूँ तो अपने बूत अध्यक्ष के घर उनके साथ भोजन करना अपने बूत के बारे में उनके साथ बात करना उनकी बूत समिती के लोगों से मिलना तो भारती जिन्ता पार्टी में हम लोग कहते हैं कि हम कैटर वेस्ट और्गनाजिशन हैं और बूत हमारा सबसे मजबूत आधार है तो संगटनात्मक सुदरडी करण को लेकर के ये एक प्रयास है चिंदवड़ा के अंदर भारती बेहन के घर में मेरी युगूत अध्यक्ष है उसके घराज मैंने भोजन किया इसके लिए मैं अपने आपको बहुत सोबागिशाली मनता हूँ प्रत्म नगर आग्मा ने प्रदीश अध्यक्ष बनने के बाद और कॉंग्रेस के प्रदीश अध्यक्ष कमलनाजी का ये ग्रह जिला है संगटनात्मक रूप से कैसा देखते हैं ये जिला तो भारती जनता पार्टी का आस्य नहीं बहुत कई बरसों से भाजपा का संगटन यहां पर बहुत सक्त और सक्तिशाली है यहां पर ये कोई किसी का जला नहीं है ये मध्यप्रदेश बासियों का जला है ये छिंदवाडा बासियों का जला है बाबुलाल चौरसिय जी के कॉंग्रेस में चले जाने के बाद एक बावाल समच गया है। कॉंग्रेस के तरब से बड़े बयान आ रहे हैं इस बारे में आप बता है। कॉंग्रेस अपना अस्तित्त हो रही है माननी प्रधान मंत्री जी के नितरत में जिस प्रकार से देश आगे बढ़ रहा है। जिस प्रकार से भारत का मान और सम्मान दुनिया के अंदर आप मुझे बताइए कितना घर्व का विश्य है कि 24 देशों को इस महमारी के संकट में वैक्सीन देने का काम भारत के प्रधान मंत्री जी के नितरत में 24 देशों को भारत की सरकार ने किया है। दुनिया के देश एप्रिशेट कर रहे हैं। से जीतेगी और चिंदवाडा को देश का एक नंबर सहर बनाने का काम भारती जंदा पार्ड़ी के कारिकरता संकल्प लेकर के आगे बढ़ेंगे।